फ्रेंड्स, मैं पूर्वा आप लोग का स्वागत करती हूँ MP SUCCESSORS में। और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आई हूँ और इसमें मैं आपको बताऊंगी कि जो Jail prahari का आप लोग का एग्ज़ाम होना था मध्य प्रदेश में, आप लोग को पता है उसके जो टेंटेटिव एग्ज़ाम डेट थी वो नवंबर में थी, तो उसका जो है ऑफिशियल NOTIFICATION जो है वो आ गया है व्यापम की साइट पर और आज ही ये आया है 27 जुलाई को, ठीक है। तो आप लोग जाके वेबसाइट पर भी चेक कर सकते हैं। और यहाँ पे बात करें तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं जेल मुख्यालय मध्य प्रदेश भोपाल के अंतर्गत जो Jail prahari की परीक्षा 2020 में होने वाली थी उसका NOTIFICATION आ गया है। और फॉर्म फिल होने की यहाँ पे डेट आप देख सकते हैं कि कब से है। तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है कि आवेदन पत्र भरने की तिथि 27/7/2020, यानी कि आज से ही आप लोग जो है इसका Jail prahari का फॉर्म भर सकते हैं। तो जो लोग भी एलिजिबल हैं वो यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। और फॉर्म भरने की जो अंतिम तिथि है वो 10/8/2020 है, यानी कि आप लोग 10 अगस्त तक जो है फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी बड़ी खुशखबरी है। और एग्ज़ाम की अगर हम यहाँ पर बात करें तो आपकी जो परीक्षा की दिनांक व डेट है वो आपकी 3 से 10 नवंबर 2020 के बीच में जो है आपका एग्ज़ाम होगा। तो देखिए इन्होंने पहले से ही इस बार जो है आप लोगों को फॉर्म फिलिंग डेट स्टार्ट कर दी है, तो आप लोग जो है जल्दी से ये फॉर्म भर लें और जो है परीक्षा की तैयारी में जुट जाएँ, ठीक है। तो यहाँ पर हम आगे बात करें तो अभी जैसे आपको पता है कि ये जो कोरोना इफेक्ट चल रहा है, तो आप लोग जो है अभी घर पर ही हैं, तो अच्छे से आप लोग जो है तैयारी भी कर सकते हैं ऑनलाइन वगैरह भी, ठीक है। और जो है इस वीडियो को आप लोग यहाँ पे जो है मतलब कि देख रहे हैं, तो आप लोग जो है ये जो मेरा चैनल है इस पर भी आप लोग को जो है वीडियोस मिल जाएंगी। इसमें आपको लोगों को मैथ और जो एमपी डेली करंट अफेयर है, एमपी जी के वगैरह, मैथ, इंग्लिश, ठीक है, हिंदी, जो आपके जो सब्जेक्ट जो है इसमें आते हैं, सिलेबस वगैरह मैं यहाँ पे पूरा आपको डिटेल में बता दूंगी, ठीक है। तो ये आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खुशखबरी है, तो जो लोग भी इसके लिए एलिजिबल है वो फॉर्म भरें। और यहाँ पे आगे मैं अगर बात करूँ फीस वगैरह की, यहाँ पे बता दूँ आप लोगों को, तो ये जो है सीधी भर्ती और संविदा पदों हेतु यहाँ पे, हाँ, ठीक है, ये जो भर्ती है ये जो है इसमें अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, यहाँ पे पहले बात करें तो अनारक्षित अभ्यर्थियों के लिए अगर बात करें तो 500 रुपये शुल्क होगा। और जो है अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, निःशक्त जन अभ्यर्थियों के लिए जो मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं उनकी अगर बात करें तो उनको जो है 250 रुपये शुल्क रहेगा, ठीक है। और जो सीधी भर्ती इसमें होगी बैकलॉग की, उसमें जो है कोई शुल्क नहीं लगेगा, ठीक है, उसमें हाँ ठीक है, कोई शुल्क नहीं रहेगा यहाँ पर। और आपको इसके साथ ही जो है पोर्टल चार्ज जो है 60 रुपये देने होंगे, ठीक है। और अगर आप इसमें जो है यहाँ पर अतिरिक्त जो है रजिस्टर्ड सिटीजन यूज़र के माध्यम से अगर जो है लॉगिन करके फॉर्म भरते हैं तो आपको जो है 20 रुपये पोर्टल चार्ज इसमें देना होगा, ठीक है। अब आगे यहाँ पर बात करें तो परीक्षा किस टाइप से होगा, क्या उसका जो है टाइमिंग रहेगी, तो यहाँ बात करें 3 से 10 नवंबर 2020 के बीच में एग्ज़ाम होगा। और परीक्षा की पाली 2 पालियों में ये एग्ज़ाम होगा, एक दिन में 2 शिफ्ट रहेंगी ये, ठीक है। यहाँ पे जो शिफ्ट रहेगा इसमें 9 से 12 और आपका 2 से 5, मतलब 3-3 घंटे का ये जो है ये पेपर होगा, ठीक है। 3 घंटे का पेपर रहेगा आपका, 2 शिफ्ट में रहेगा, ठीक है। और यहाँ पे अगर बात करें तो अभ्यर्थी को आधार पंजीयन अनिवार्य है, ठीक है। इसमें मेन क्या है आपका कि आधार कार्ड से आपका जो है वो पंजीयन होना चाहिए, व्यापम पर आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, ठीक है। जिनका नहीं है तो पहले वो रजिस्ट्रेशन करवाएं, उसके बाद इसका जो फॉर्म है वो आप लोग यहाँ पर भर सकते हैं, ठीक है।
तो आपके पास आधार कार्ड ज़रूर होना चाहिए। बाकी यहाँ पर अगर हम बात करें तो आगे यहाँ पर देखें तो एलिजिबिलिटी वगैरह की अगर हम बात करें यहाँ पर तो आगे यहाँ पर लिखा होगा, तो मैं आपको बताती हूँ ये जो परीक्षा है आपकी ऑनलाइन होती है, कंप्यूटर बेस्ड, ठीक है। तीन घंटे का आपको इसमें समय उन्होंने बताया हुआ है और जो एग्ज़ाम का सिलेबस है वो भी यहाँ पे मैं बता देती हूँ। यहाँ पे पहले भर्ती की बात करें कि कितने पदों पर भर्तियाँ निकली हुई हैं, ठीक है। तो मध्य प्रदेश जेल विभाग के अंतर्गत प्रहरी की सीधी भर्ती के रिक्त पदों की अगर हम यहाँ पर बात करें तो जो है मध्य प्रदेश शासन जेल विभाग के अंतर्गत प्रहरी के रिक्त कुल दो सौ बयासी पदों की सीधी भर्ती हेतु चयन परीक्षा 2020 के लिए आवेदन करने वाले सभी आवेदकों पर यह नियम लागू है, ठीक है। तो यहाँ पे कुल पद की बात करें तो कुल दो सौ बयासी यहाँ पर वैकेंसी निकली हुई है, ठीक है। अब आगे यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो है जो मतलब शैक्षणिक योग्यता है वो यहाँ पर बात कर लें तो यहाँ पे देखिए जो आपका सीधी भर्ती के पदों का वर्गाकार वर्गवार जो वर्णन है वो यहाँ पे बात करें तो पद नाम प्रहरी कार्यपालिका, ठीक है। वेतनमान की अगर हम यहाँ पर बात करें तो बावन सौ और यहाँ पे जो है आ, मतलब बावन सौ से जो है आपका बीस हज़ार दो सौ प्लस उन्नीस सौ ग्रेड पे रहेगा, ठीक है। सातवां वेतनमान इसमें लगेगा, ठीक है। और यहाँ पे जो है उन्नीस हज़ार पाँच सौ से बासठ हज़ार लेवल फोर की ये रहेगी, ठीक है, वैकेंसी जो है। और यहाँ पे बात करें तो मध्य प्रदेश शासन सामान्य प्रशासनिक विभाग के अंतर्गत जो है ये यहाँ पे डिटेल दी हुई है, ठीक है। ये सब इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। यहाँ पे आरक्षण तालिका की यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे जो है आरक्षण तालिका की इसमें बात करें तो इसमें जो है सीटों का विवरण इस प्रकार से है। ये सीधी भर्ती का है, ठीक है। सीधी भर्ती जेल प्रहरी कार्यपालिका में अगर बात करें तो यहाँ अनारक्षित, ठीक है, अनरिजर्व्ड कैटेगरी के कुल 105 पद हैं, जिसमें जो है बिना वर्ग के जो अनरिजर्व्ड हैं उनके लिए ओपन में तैंतीस हैं और महिला के लिए ओपन में जो है फोर्टीन है। इस टाइप से होम गार्ड के लिए बात करें तो इस टाइप से ये पूरा चार्ट दिया हुआ है, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लेके जो है इसको पूरा पढ़ लेना। कुल जो वैकेंसी है टोटल भी टू एट्टी टू है, ठीक है, दो सौ बयासी यानी कि तीन सौ करीब ये वैकेंसी निकली है इसमें, ठीक है। ये जेल प्रहरी की जो सीधी भर्ती की थी, ठीक है। अब यहाँ पे बात करें संविदा कर्मचारियों की तो जो आपकी सीधी भर्ती जेल प्रहरी कार्यपालिका में संविदा कर्मचारी के लिए बीस प्रतिशत आरक्षित, अगर जो संविदा वर्ग पर जो वैकेंसी निकलेंगी उनके लिए अगर बात करें यहाँ पर तो जो कुल योग है वो छप्पन वैकेंसी निकलेंगी यहाँ संविदा वर्ग पर है, ठीक है। तो जो लोग संविदा में अगर भरना चाहते हैं तो वो लोग जो है जब आप फॉर्म फिल करेंगे तो वहाँ पे संविदा के लिए भी लिखा रहेगा संविदा भर्ती, तो आप लोग उसको भी चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे बात करते हैं यहाँ पर शारीरिक मापदंड की, तो यहाँ पे लिखा हुआ है प्रहरी पदों के लिए शारीरिक मापदंड संबंधी अर्हता निर्धारित है, अतः किसी भी प्रकार की विकलांगता के लिए पद आरक्षित नहीं है, ठीक है। विकलांगता के लिए जो विकलांग लोग हैं उनके लिए यहाँ पे कोई पद आरक्षित नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे बात करें न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता क्या होगी, तो आपको जो है टेन प्लस टू प्रणाली के अधीन कम से कम हाई स्कूल परीक्षा उत्तीर्ण, ठीक है।
मतलब आपको दसवीं पास होना चाहिए, ठीक है, और अथवा पुरानी प्रणाली से हायर सेकेंडरी परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। तो जो नाइट जो आपकी मतलब टेन प्लस टू प्रणाली है, अभी आपकी ये टेन प्लस टू चलती है, तो आपको इसमें टेंथ पास होना चाहिए। और अगर पुरा, पुरानी प्रणाली से बात करें तो आपको ट्वेल्थ पास होना चाहिए, ठीक है। अब आगे यहाँ पर बात करें तो यहाँ पे शारीरिक मापदंड की बात करें, जब आप जो है रिटन टेस्ट निकाल लेंगे ऑनलाइन टेस्ट, तो उसके बाद आपका जो है फिजिकल होगा, ठीक है। तो फिजिकल की यहाँ पे बात करें तो पुरुष अभ्यर्थियों के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर और महिला अभ्यर्थियों के लिए एक सौ अंठावन सेंटीमीटर ऊंचाई हाइट होनी चाहिए। और पुरुषों के लिए जो सीना है वो बिना फुलाए तिरासी सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक है। ये जो है ये रहेगा इसका। और यहाँ पे अगर बात करें दृष्टि की, तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है आवेदक की दोनों आंखों की दृष्टि सामान्य होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पे बात करें तो आवेदक की दोनों आंखों की दृष्टि सामान्य होनी चाहिए और आ, उसके जेल की सेवाओं की शारीरिक दृष्टि में से उपयुक्त होना चाहिए। और यहाँ पे बात करें तो अभ्यर्थियों को शारीरिक रूप से अपंग नहीं होना चाहिए, ठीक है। और अभ्यर्थियों में नौकनी, फ्लैट फुट एवं कोई दृष्टि दोष नहीं होना चाहिए तथा चिकित्सकीय दृष्टि से योग्य मेडिकल फिट होना आवश्यक है, ठीक है। तो इस टाइप से ये रहेगा। और मैं इसकी पीडीएफ जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप लोग वहाँ से जाके ये पढ़ लेना, ठीक है। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे आरक्षण वगैरह की यहाँ पे बात करें तो मध्य प्रदेश लोक सेवा के अनुसूचित जनजाति अन्य पिछड़ा वर्गों के लिए ये अधिनियम, ये सारा कुछ आप लोग यहाँ पर पढ़ लेना, ठीक है। शैक्षणिक आहार, शैक्षिक आहारता आरक्षण वगैरह यहाँ पे दिया हुआ है। तो यहाँ पे ये सीधी भर्ती के प्रक्रम में वन पदों को छोड़कर जो है तैंतीस प्रतिशत यहाँ पे पद जो है वो महिलाओं के लिए रहेंगे, जितनी भी सीटें रहेंगी उसमें तैंतीस प्रतिशत महिलाओं के लिए हैं। और यहाँ पे देखिए आप लोग ये देख सकते हैं यहाँ पर कि सामान्य प्रशासन विभाग भोपाल के आदेश अनुसार जो है दृष्टिबाधित और कम दृष्टि वालों की वन पॉइंट फाइव प्रतिशत, ये सारा कुछ यहाँ पे दिया हुआ है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। आप लोग ये देख लेना पीडीएफ पूरी। और यहाँ पे अगर मैं सिलेबस की बात करूँ तो सिलेबस आपका यहाँ पर जो है इसमें आपके पांच सब्जेक्ट आते हैं, ठीक है, जिसमें आपका मैथ रहेगा, हिंदी, इंग्लिश रहती है, ठीक है। और यहाँ पे अगर एक सेकंड यहाँ पे आयु की बात कर लें तो यहाँ पे मैं एज बता देती हूँ आप लोगों को कि इसमें जो है पुरुष सामान्य अनारक्षित में जो है उनकी अठारह वर्ष से तैंतीस वर्ष होने चाहिए मध्य प्रदेश के मूल निवासियों के लिए, ठीक है। और महिला आवेदक अनारक्षित और जो मतलब कि पुरुष महिला आवेदक अनुसूचित जाति, ठीक है, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, शासकीय अशासकीय मंडल कर्मचारी, नगर सैनिक, सबके लिए जो है यहाँ पे महिला वर्ग के लिए अगर बात करें तो, ठीक है, तो अठारह वर्ष से न्यूनतम और अड़तीस वर्ष तक होनी चाहिए, ठीक है। महिलाएं जो है वो अड़तीस वर्ष तक फॉर्म भर सकती हैं और पुरुष जो है वो तैंतीस वर्ष तक भर सकते हैं, किसी भी कैटेगरी से हों, ठीक है, वो मैटर यहाँ पर नहीं करती है। और जो है आयु की गणना जो है वो एक जनवरी 2020 को, ठीक है, अठारह वर्ष से कम और तैंतीस वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए पुरुषों के लिए, और महिलाओं के लिए अठारह वर्ष से कम और अड़तीस वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए, ठीक है। एक जनवरी 2020 से इसकी गणना की जाएगी, ठीक है। तो आप लोग देख लेना अपने हिसाब से।
और आगे अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे हम देखते हैं आगे यहाँ पर जो मैं सिलेबस की आपको इसमें बता रही थी, तो तीन घंटे का पेपर होगा और आपका ये ऑनलाइन होगा और पेपर जो है वो आपका जो है आपको इसमें देखिए यहाँ पे ये जो है एक सेकंड, यहाँ पे आप लोग जो है शारीरिक प्रवीणता ये और देख लीजिए यहाँ पर कि जो आपका फिजिकल होगा उसमें आपका क्या रहेगा, ठीक है। क्वालिफाई कैसे करेंगे अगर आप रिटन टेस्ट निकाल लेते हैं तो रिटन टेस्ट निकाल लेते हैं तो यहाँ पर फिजिकल की बात करें तो यहाँ पर जो आपका टेस्ट होगा रिटन निकालने के बाद 800 मीटर दौड़ होगी उसमें। तो इसमें पुरुष की बात करें तो दो मिनट पचास सेकंड में आपको दौड़ दौड़ना होगा, ठीक है। और यहाँ पे 800 मीटर और लड़कियों के लिए चार मिनट में आपको 800 मीटर दौड़ करनी होगी, ठीक है। और भूतपूर्व सैनिक और होमगार्ड की अगर बात करें तो उनको तीन मिनट पंद्रह सेकंड में ये करना होगा। उसके बाद आपका गोला फेंक होगा, तो गोला फेंक में आपको 20 फीट जो है पुरुषों को यहाँ पे रहेगा। गोले का वजन जिसमें है seven point two six zero मतलब सात किलो दो सौ साठ ग्राम रहेगा, वो आपको जो है बीस फीट तक फेंकना होगा, ठीक है। गोला फेंक में लड़कियों के लिए सोलह फीट रहेगा, हाँ, और गोले का वजन जो है चार किलोग्राम रहेगा। और भूतपूर्व सैनिकों वगैरह के लिए बात करें तो पंद्रह फीट और गोले का जो वजन है वो आपका जो है आपका सात किलो दो सौ साठ किलोग्राम रहेगा, ठीक है। इस टाइप से ये पूरा प्रोसेस रहेगी। और देखिए अगर आप दौड़ क्वालिफाइड नहीं करते हैं यहाँ पर तो ठीक है, उसे उसे गोला फेंक में भाग लेने नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो ये आपका इसमें रहेगा। ये समय मैं पहले भी आप लोगों को बता चुका, इसका NOTIFICATION आया था कि ये Jail prahari की वैकेंसी निकालने वाली हैं, तो आप लोग जो है प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, ग्रुप पड़ा होगा Jail prahari MPPEB jail prahari, ठीक है। तो उसमें आप देखेंगे 2020 का तो पूरा उसमें शेड्यूल पड़ा हुआ है, सिलेबस वगैरह और सब, ठीक है। बाकी अगर आप लोग बहुत ज़्यादा डिटेल में जानना चाहते हैं तो इसकी जो पीडीएफ है वो आप लोग डाउनलोड कर लेना। और फॉर्म वगैरह की डेट भी मैंने बता दी है कि आज से यानी कि 27 जुलाई से फॉर्म भरने लगे हैं और ये जो है 10 अगस्त 2020 तक फॉर्म भरेंगे। तो आप लोग जो है फॉर्म जो है ऑनलाइन भरते हैं तो आप लोग एमपी ऑनलाइन के पोर्टल से जाकर फॉर्म भर सकते हैं। अब यहाँ पे जो है आपका एडमिट कार्ड वगैरह भी ऑनलाइन आएगा और एग्ज़ाम की डेट इन्होंने बता दी है तीन से दस नवंबर के बीच में है। तो अभी जो है आपका आ, मतलब कि तीन महीने आपके पास हैं, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर, ठीक है। और नवंबर स्टार्टिंग से ही पेपर स्टार्ट हो जाएंगे, तो आप लोग जो है तीन महीने में अपनी अच्छी तैयारी कर सकते हैं। और आप लोग जो है ऑनलाइन जो स्टडी कर लें और बाकी जो बुक्स वगैरह मैंने बताई हुई है, वीडियो पड़ी हुई है प्लेलिस्ट में। अगर हम ऑनलाइन परीक्षा केंद्र की बात करें यहाँ पर तो आपको पता है जो ऑनलाइन परीक्षा केंद्र हैं आपके जो हैं वो यहाँ पर रहेंगे आपके ये सोलह जिले हैं, जिसमें भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर, उज्जैन, नीमच, रतलाम, मंदसौर, सागर, सतना, खंडवा, गुना, दमोह, सीधी, छिंदवाड़ा और बालाघाट में, ठीक है। तो ये सोलह शहर हैं ऑनलाइन परीक्षा केंद्र के, तो आप इनमें से जो है कोई भी चूज़ कर सकते हैं, जो आपके आसपास हो आप उनको जो है चूज़ कर लेना यहाँ पर, ठीक है। अब पाठ्यक्रम की बात करें तो आपको यहाँ पे मैं बता दूं कि पाठ्यक्रम मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि इसमें जो है टोटल हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं, सौ क्वेश्चन रहेंगे, सौ नंबर के रहेंगे, निगेटिव मार्किंग कोई नहीं रहेगी। तो आपको जो है पूरे हंड्रेड क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं और आपको इसके लिए प्रैक्टिस कर लेनी है, ठीक है। तो मैं आपको बताऊंगी कि आप लोग जो है ऑनलाइन प्रैक्टिस टेस्ट सीरीज वगैरह भी मैं बता दूंगी आपको, तो वो आप लोग जो है ठीक है, वो ले लेना, तो उसको परचेज़ कर लेना। तो आप लोग जो है उसमें आ, मैं बता दूंगी कि कैसे क्या करना है, तो आप लोग वीडियो देखते रहिए और प्लेलिस्ट में जाकर भी आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। वीडियोस पड़ी हुई हैं Jail prahari एग्जाम से रिलेटेड। इसमें अगर सिलेबस की बात करें तो आपके इसमें जो है पांच सब्जेक्ट आते हैं, जिसमें सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी, सामान्य अंग्रेजी, सामान्य गणित और सामान्य विज्ञान आता है, ठीक है। सभी के इसमें अगर डिवाइड करें तो बीस बीस क्वेश्चन पांचों सब्जेक्ट से आपके आते हैं। तो ऐसे करके आपके जो है टोटल हंड्रेड जो है मार्क्स के हंड्रेड क्वेश्चन यहाँ पर आएंगे, ठीक है। तो आप लोग अच्छे से स्कोर करें और मैथ वगैरह की क्लासेस यहाँ पर चल रही हैं और जो है सामान्य हिंदी, अंग्रेजी आपको जो है पांचों सब्जेक्ट की क्लासेस यहाँ पर मिल जाएंगी, ठीक है। तो आप लोग जो है जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, ठीक है। Thanks for watching my videos. और किसी भी टॉपिक से किसी भी क्वेश्चन में आपको डाउट हो तो आप लोग जो है कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you.